नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Education Classes Ramu में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की वीडियो हमारा केवीएस एग्जाम से रिलेटेड EVS वाले सेक्शन से होगा। तो आज हम इस EVS वाले सेक्शन के सिलेबस की बात करेंगे, जिसमें आपको KVS PRT में 20 नंबर का प्रश्न जो है यहाँ से देखने को मिलेगा, जो नया पैटर्न के अनुसार सिलेबस KVS PRT का बनाया गया है। उसी के अकॉर्डिंग इस 20 नंबर की तैयारी जो है हम आपको इसी चैनल पर कराऊंगा और एकदम विधिवत नोट्स के साथ मैं आपको विथ टॉपिक कराऊंगा, फिर उसके बाद उससे रिलेटेड क्वेश्चन भी कराया जाएगा। तो अगर आप केवीएस एग्जाम या KVS PRT एग्जाम की तैयारी करते होंगे तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक शेयर करिएगा। आज सिर्फ हम सिलेबस की बात करेंगे और आपको समझाएंगे कि कहाँ से उसमें टॉपिक उठाकर दिया गया है और कैसे मैं उन चीज़ों को आपको पढ़ाऊँगा, उसके बारे में आज हम पूरी डिटेल में बात करेंगे। बाकी चीज़ें अगर अदर यूट्यूब चैनलों की बात करें तो उन्होंने अपना पैड बैच बेचने के लिए इन चीज़ों को इतना बढ़ा चढ़ा कर बताया है ताकि आप उनका बैच खरीद सकें। इतनी लेंथी भी नहीं है और इतना हार्ड भी नहीं है जो कि आप किसी का बैच खरीद कर इस चीज़ों को पढ़ें। तो बस बने रहिएगा चैनल के साथ। वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक शेयर तो आप जरूर कर ही दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों सीधे चलते हैं केवीएस एग्जाम पीआरटी जो होता है EVS वाले सेक्शन की सिलेबस की बात करते हैं। तो पहले कुछ इंपॉर्टेंट बातें मैं आपको बता देता हूं, जिससे अगर आपको पता होगा कि 180 नंबर के क्वेश्चन होंगे और 180 मिनट आपको दिया जाएगा, लगभग 3 घंटे आप, आपको दिया जाएगा केवीएस एग्जाम के लिए। उसमें से अगर हम बात करें तो 60 नंबर तो जो पेडागाजी से है, 60 नंबर आपसे पेडागाजी पूछा जाएगा और उसमें और 10 नंबर की जो है इंग्लिश पूछी जाएगी और 10 नंबर की जो है हिंदी पूछी जाएगी। अभी स्पेसिफिक वाले सब्जेक्ट की नहीं बात कर रहा हूँ, जो एकदम सामान्य आपका जो सिलेबस दिया गया है उस पर मैं चर्चा कर रहा हूँ। तो इस तरह से ये 80 नंबर हो जाएंगे और उसके बाद जो है 10 नंबर का करंट अफेयर होगा और पाँच पाँच नंबर की जो है रीजनिंग और कंप्यूटर वाला सेक्शन दिया गया है। तो इन सभी को मिलाकर हो जाता है 100 नंबर। बाकी चीज़ें सब्जेक्ट स्पेसिफिक वाले सिलेबस की अगर हम बात करें तो यहाँ से 80 नंबर के क्वेश्चन आपको KVS PRT में देखने को मिलेंगे। 80 नंबर का ध्यान रखिएगा। इसी 80 नंबर में से 20 नंबर का सेक्शन जो है EVS का पूछा जाता है। आपको मैं बता देता हूं कि इसी में से 20 नंबर का आपको EVS पूछा जाएगा। तो ये सब्जेक्ट स्पेसिफिक सेशन वाला सिलेबस की बात हो रही है, ध्यान रखिएगा। देखिए यहाँ से आपको बता दें कि इंग्लिश के जो तो 20 क्वेश्चन इंग्लिश के पूछे जाएंगे उसके बाद 80 नंबर में ही 20 नंबर हिंदी के पूछे जाएंगे, उसी में से 20 नंबर मैथ के पूछे जाएंगे और उसी में से 20 नंबर जो है आपके इन्वायरमेंट स्टडी से पूछे जाएंगे, EVS जिसको कहा जाता है, उसमें से आपको पूछा जाएगा KVS PRT में। इसी 20 नंबर की सिलेबस की आज हम चर्चा कर रहे हैं। इसमें सिलेबस में दिया गया है, ज़्यादा टॉपिक नहीं दिया गया है, फैमिली एंड फ्रेंड्स दिया गया है, फूड दिया गया है, भोजन दिया गया है, शेल्टर दिया गया है, आवास दिया गया है जिसको कहते हैं हिंदी में, वाटर दिया गया है, ट्रेवल दिया गया है, things we make and do, ये छह टॉपिक जो है आपके EVS वाले सेक्शन में दिए गए हैं, जहां से 20 नंबर के प्रश्न जो है आपको पूछे जाएंगे। अब ये चीज़ जब आप पढ़ते हैं तो आपको एक होता है ना कि एक थिंग्स की कैसे टॉपिक है, कैसे इसको हम पढ़ेंगे, बस आप घबराइए मत। ये जितने भी टॉपिक दिए गए हैं ना, ये सभी टॉपिक के CTET में दिए गए हैं, मतलब CTET का सिलेबस का कुछ टॉपिक उठाकर इसमें दे दिया गया है EVS वाले सेक्शन में। CTET के सिलेबस में थोड़ा लेंथी होता है, लेकिन उसी में से ये छह टॉपिक जो है ना वो आपको उठाकर दे दिए गए हैं इस KVS PRT वाले में, जहां से 20 नंबर का आपको पूछा जाएगा। क्यों दिखाऊं प्रूफ, देखिए यहाँ पर आप देखिए, नीचे देखिए, आप आप कहेंगे कि मैं झूठ बोलता हूँ, देखिए यहाँ पर देखिए ये छह टॉपिक जो है आपको दिए गए हैं, आपको पता होगा। अब आ जाइए यहाँ पर, इसका हिंदी में और इंग्लिश में दोनों अनुवाद मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर देखिए, एनसीएफ 2005 के अनुसार कक्षा 3 से 5 तक के पर्यावरण अध्ययन को 6 थीमों में विभाजित किया गया है। कौन कौन से, कौन कौन से तो जो इस प्रकार हैं। पहला है परिवार एवं मित्र, दूसरा है भोजन, तीसरा है पानी, चौथा है आवास, पांचवा है यात्रा और छठवां है चीजें जो हम बनाते और करते हैं, उसी का things we make and do, यही टॉपिक का हिंदी में अनुवाद दिया गया है। यहाँ पर आप देख लीजिए, यही topic family and friends, food, water, shelter, travel, things we make and do, यही टॉपिक जो है आपका EVS वाले सेक्शन में दे दिया गया है। अब देखिए एनसीएफ 2005 की बात, ये टॉपिक CTET में दिया गया है, ध्यान रखिएगा ये टॉपिक CTET में भी दिया गया है। इसी को हम एक एक करके आपको पढ़ाएंगे। बाकी सभी यूट्यूबरों ने इसी चीज़ को बढ़ा चढ़ा कर बताए हैं कि इसमें क्या क्या पढ़ना है। अब कुछ चीज़ें आपको मैं और भी ऐड करके बता देता हूँ। जैसे यहाँ पर देखिए, अगर आप ये फूड वाला सेशन पढ़ेंगे, भोजन, भोजन, भोजन जब आप पढ़ेंगे तो इसमें आपको कई टॉपिक पढ़ना पड़ता है। जैसे पोषण आप पढ़ सकते हैं इसमें, पोषण, और पोषण में अगर हम बात करें तो पोषण में बहुत से सेशन आ जाते हैं, जैसे विभिन्न विटामिन्स हो जाती हैं, हमारे पाचन तंत्र भी हो जाएगा। उसके बाद पाचन तंत्र में हमारे विभिन्न अंग होते हैं, जैसे आमाशय हो जाएगा, अग्नाशय हो जाएगा, यकृत हो जाएगा, छोटी आंत, बड़ी आंत, तो ये विभिन्न अंग को भी पढ़ना है। अब उसके बाद ये टॉपिक तो हमारा फूड का हो जाएगा, फिर अलग-अलग भोजनें आपको पढ़नी पड़ेंगी, कौन सी भोजन किस टाइम, जैसे कि हम विटामिन्स पढ़ेंगे तो उसमें ये भोजन वाला सेशन भी कुछ हम ऐड कर लेंगे कि किस भोजन से हमें कौन सा विटामिन मिलेगा, ये चीज़ें ऐड कर लेंगे। उसके बाद शेल्टर, आवास, आवास एकदम सीटेट के ही अकॉर्डिंग है। मैं आपको पहले थ्योरी वाला सेशन कराऊंगा, उसके बाद इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी कराऊंगा। बाकी चीज़ें जैसे हम मॉडल पेपर वाला प्रैक्टिस सेट खरीद लेते हैं, उसके बाद हम इसके रिलेटेड मॉडल पेपर भी स्टार्ट कर दूंगा KVS PRT से रिलेटेड। बस बने रहिएगा हमारे चैनल के साथ। वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करिएगा, काफ़ी ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है, 20 नंबर है, छोटा टॉपिक दिया गया है, कुछ मत सोचिए, बस आप इस चैनल से जुड़े रहिए, आपकी समस्या सॉल्व कर दिया जाएगा KVS PRT से रिलेटेड। और मैं आपको बता दूं कि जल्दी मैं पेडागॉजी का भी वीडियो लेने लाने का प्रयास करूंगा। अब पेडागॉजी में आपको थ्योरी तो नहीं पढ़ा सकता, लेकिन इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो है मैं आपको ज़रूर उससे रिलेटेड कराऊंगा। तो बने रहिएगा चैनल के साथ। वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक शेयर तो कर ही दीजिएगा, और हिंदी का प्रैक्टिस सेट जो चल रहा है वो कंटिन्यू चल रहा है, तो उसको आप देखते रहिएगा। बाकी चीज़ें हिंदी की तैयारी आपको 30 नंबर की हो जाएगी और EVS की तैयारी 20 नंबर की करा दूंगा और पेडागॉजी की तैयारी 60 नंबर की मैं आपको करा दूंगा। तो वीडियो जो भी आपको पसंद आए तो लाइक करिएगा। चलिए दोस्त, वीडियो को समाप्त करते हैं। Thank you, thank you for watching this video.